हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब? होप सो ठीक ही होंगे। Welcome है आप सबका Vrushu's Writing World में। तो बिना टाइम वेस्ट के लिए शुरू करते हैं। आशालता पुलिस को बताने के बाद बाहर आई और सबसे पहले अवनीश को हॉस्पिटल देखने गई। उसे वहां जाकर पता चला कि अवनीश को अब तक होश नहीं आया है। वो हॉस्पिटल में भगवान के मंदिर के आ जाती है और प्रार्थना करती है।
हे भगवान, ये क्या हो गया? जिस बेटे के अच्छे भविष्य के लिए तुझसे हरदम दुआ मांगी, उसे आज इस हालत में देखना पड़ रहा है। किस मुकाम पे लाके खड़ा कर दिया है तूने मुझे। ना कुछ कर सकती हूँ, ना अवनीश को इस हालत में देख सकती हूँ। अब तू ही कुछ कर इसका।
पुलिस अपने आगे की INVESTIGATION के लिए अवनीश के दोस्त आयशा को बुलाते हैं।
आयशा, जब अवनीश का एक्सीडेंट हुआ था, शायद तुम लोग उस दिन एक्स्ट्रा लेक्चर करके कुछ आ रहे थे, है ना? तब क्या हुआ था डिटेल में जरा बताओ तो मुझे।
सर, उस दिन हमें कॉलेज जाने के बाद अचानक से पता चला कि हमारा एक्स्ट्रा लेक्चर है। अवनीश आंटी को फोन करने ही वाला था, लेकिन उसे लगा कि कुछ दिनों से आंटी की तबीयत ठीक नहीं है तो शायद आंटी सो गई होगी, तो उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, इसीलिए अवनीश ने उन्हें फोन नहीं किया था। और जब हम एक्स्ट्रा लेक्चर करके घर के लिए निकले तो मैं दूसरे रास्ते से चली गई मेरे अ, अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि मेरा घर दूसरे रास्ते से आता है, इसीलिए मैं हर वक्त उन्हीं के साथ ही जाती हूँ। और अरुण और पार्थ अवनीश के साथ चले गए।
अच्छा ठीक है आयशा, चलो मुझे ये बताओ कि तुम्हें किसी पे शक है? मतलब अवनीश का किसी के कॉलेज में झगड़ा या कुछ ऐसा, या अवनीश की किसी के साथ दुश्मनी थी?
नहीं नहीं सर, अवनीश तो किसी के साथ ऊंची आवाज में बात तक नहीं करता था, और जितना मैं अवनीश को जानती हूँ उसकी किसी के साथ दुश्मनी भी नहीं होगी।
ठीक है, अब तुम जा सकती हो आयशा।
Thank you sir.
Ayesha के साथ पूछताछ करने के बाद पुलिस INVESTIGATION के लिए पार्थ को बुलाते हैं।
पार्थ, मुझे अभी अभी आयशा ने बताया कि उस रात अवनीश के साथ आखिर में तुम और अरुण थी। देखो कुछ मत छुपाओ, डरो मत, मुझे जितना पता है उतना बताओ।
हाँ सर, हम हर रोज घर साथ में ही जाते हैं, लेकिन मेरा घर अवनीश और अरुण के घर से पहले आता है, इसलिए मैं फिर चला जाता हूँ और उस दिन भी वही हुआ।
कितने सालों से जानते हो तुम अवनीश को?
तकरीबन पिछले चार साल से सर।
अवनीश की कोई ऐसी बात या किसी के साथ झगड़ा, दुश्मनी, ऐसा कुछ जानते हो तुम?
नहीं सर, अवनीश का तो आज तक मेरे साथ झगड़ा नहीं हो तो किसी और के साथ क्या ही होगा। अवनीश मुझे हर बात बताता है सर, मुझे नहीं लगता कि किसी के साथ उसका झगड़ा हुआ होगा, और अगर हुआ भी होगा तो मुझे नहीं लगता कि इस हद तक हुआ होगा।
ठीक है पार्थ, तुम अब जा सकते हो।
Thank you sir. Parth के साथ पूछताछ करने के बाद पुलिस INVESTIGATION के लिए अरुण को बुलाते हैं।
तो अरुण, मुझे आयशा और पार्थ से ये तो पता चला है कि उस रात अवनीश के साथ आखिर में तुम ही बचे थे। तो सब सच सच बताना, क्या तुम्हें कुछ ऐसा पता है जो किसी को नहीं पता?
अ, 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 सर, अ, अ, वो हाँ मैं नहीं, अ, म, मत, मतलब मेरा हाँ मैं नहीं मतलब। अरुण इधर उधर देखने लगता है और थोड़ा डर सा जाता है कि अरुण को कुछ ऐसा पता है जो किसी को नहीं पता, या फिर अवनीश की इस हालत के पीछे अरुण का हाथ है। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ और सब्सक्राइब कीजिए Vrushu's Writing World.